तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का V.V.I subjective question करने वाले हैं और ये Subjective Question है 11 से लेकर 20 चैप्टर तक का। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग एक से लेकर 10 चैप्टर तक के सभी V.V.I subjective question को कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। आज के इस वीडियो में हम लोग 11 से लेकर 20 चैप्टर तक के सभी must V.V.I subjective question को कंप्लीट करने वाले हैं और क्वेश्चन स्टार्ट होगा क्वेश्चन नंबर 46 यानी कि 46 से, क्योंकि एक से लेकर 45 तक ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। इसीलिए मैं बोल रही हूँ अगर आप लोगों ने इसका पहला वाला वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि मैं जितना भी ये must V.V.I subjective question करा रही हूँ, इसके पहले वाले वीडियो में भी कराई हूँ 45, और आज के इस वीडियो में जो हम लोग करेंगे और फिर आने वाली वीडियो में भी जो करेंगे, तो ये जितना भी V.V.I subjective question करा रही हूँ इसी में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये तो खैर आप लोग को पता ही होगा। तो इसीलिए वीडियो को इंपॉर्टेंट समझते हुए स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा, क्योंकि समय अब वीडियो को स्किप करने का नहीं है, बल्कि स्पीड में आने का है, जोश में आने का है और एकदम तैयारी ज़बरदस्त करने का है। तो जितना भी मैं आप लोगों को Subjective Question करा रही हूँ, अगर हर एक Subjective Question पर आप लोग का कमांड हो जाता है तो एक भी क्वेश्चन आप लोग फाइनल एग्जाम में छोड़कर नहीं आएंगे, ये मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ। बस शर्त यह है कि हर एक Subjective Question पर आप लोग का कमांड होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं ज़्यादा बात ना करते हुए। और हाँ, स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है। और स्टार्टिंग में ही इसलिए लाइक करें क्योंकि अभी क्वेश्चन मैं कराऊंगी तो इसी दुनिया में आप लोग खो जाएंगे, तो स्टार्टिंग में ही लाइक शेयर वगैरह जो भी फॉर्मेलिटी निभाना होता है वो सब निभा लीजिए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन नंबर 46 से। सवाल क्या है कि मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहा है। एक और बात बता देना चाहती हूँ कि यहाँ पर मैं सिर्फ क्वेश्चन लिखी हूँ बोर्ड पर, हालांकि आंसर भी मैं आप लोगों को कराऊंगी, रिटन आंसर जो कि डेस्कटॉप पर मैं आप लोगों को कराऊंगी। यहाँ पर सिर्फ मैं सवाल इसलिए लिखी हूँ ताकि आप लोग अपने प्रिपरेशन की जांच कर सके, यानी कि आप लोग कितने सवालों का जवाब दे पा रहे हैं इसकी जाँच हो सके, ठीक है ना। तो 46 से लेकर 75 क्वेश्चन यहाँ पर है बोर्ड पर लिखा हुआ, आप लोग हर एक क्वेश्चन को पढ़िए या फिर मैं ही पढ़ रही हूँ, और आप लोग अपने से जवाब देने, खुद से जवाब देने की कोशिश कीजिए और देखिए कि आप लोग कितने सवालों का जवाब दे पा रहे हैं खुद से। वैसे तो मैं आप लोगों को आंसर बताऊंगी और वो भी नहीं तो रिटन आंसर आप लोगों को बताऊंगी, तो पहले आप लोग खुद से जांच करें कि आप लोग कितना क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं। तो पहला सवाल क्या है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 46 है कि मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा क्यों कहा है। क्या आपको पता है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा क्यों कहे हैं? क्योंकि हिंदुस्तान की जो चाय होती है ना, उसमें सिर्फ पानी और चाय पत्ती नहीं होता है, बल्कि पानी भी रहता है, चाय पत्ती भी रहता है, उसके बाद से चीनी भी डाल दिया जाता है, दूध भी डाल दिया जाता है, अदरक, लहसुन, प्याज वगैरह ढेर सारा डालकर उसको हलवा की तरह बना दिया जाता है। जबकि चाय का सिंपल सा मतलब होता है कि उसमें पानी होना चाहिए और चाय पत्ती होना चाहिए, ठीक है, उसी को कहते हैं चाय। लेकिन हिंदुस्तानियों के चाय में सब कुछ डाल दिया जाता है, चीनी, चाय पत्ती, दूध, अदरक, इलायची वगैरह सब डालकर और एक तरह से हलवा बना दिया जाता है। तो इसीलिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है ना, हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहे हैं। वैसे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जो इनका पसंदीदा चाय है वो है चीन की चाय, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, याद रखिएगा। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो चीन की चाय पीते थे उसका नाम क्या था? वाइट जैस्मिन। हाँ, ये भी याद रखिएगा, वाइट जैस्मिन। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 47 है कि मौलाना आज़ाद ने अपनी पसंदीदा चाय की जो खसूसियात बयान किए हैं उन्हें इख्तिसार के साथ लिखिए। यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जो पसंदीदा चाय है वाइट जास्मिन, जिसको सफ़ेद चंबेली भी कहा जाता है, तो अपने पसंदीदा चाय की जो खसूसियात इन्होंने बयान किया है, यानी कि जो विशेषताएँ इन्होंने बताया है अपने चाय के बारे में, उसको इख्तिसार के साथ लिखना है आप लोगों को। तो यही है खसूसियत। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है वो अपने चाय में सिर्फ पानी डालते थे, चाय पत्ती डालते थे और चीनी एकदम ना के बराबर डालते थे, सिर्फ नाम के लिए चीनी डालते थे, ठीक। तो इस तरह आप लोग, वैसे मैं आप लोगों को लिखा हुआ आंसर दूंगी, टेंशन ना ले, खुद से लिखने की कोशिश नहीं कीजिए, मैं आप लोगों को रिटर्न आंसर डेस्कटॉप पर कराऊंगी, आप लोग देख लीजिएगा। अभी आप लोग खुद से आंसर ढूंढने की कोशिश कीजिए, सिर्फ आप लोग ये जांचिए कि आप लोग आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं खुद से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, आज़ाद ने जेल के अहाते के किसी पुरानी कब्र को देखने के बाद किन कैफियत का इजहार किया है। यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जिस जेल में थे उस जेल में एक पुरानी कब्र थी, तो उस कब्र को देखने के बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अपने ख़त में किन कैफियत का इजहार किए हैं, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 49 कि तीसरे ख़त को पढ़ते हुए मौलाना आज़ाद की बेगम की कैसी तशबीह उभरती है। यानी कि तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जो बेगम है, जिनका नाम रहता है जुलेखा बेगम, तो जुलेखा बेगम की कैसी शख्सियत उभरती है, यानी कि पढ़ने के बाद उनके वाइफ के बारे में हमें क्या पता चलता है कि उनकी वाइफ की शख्सियत कैसी है, ये आप लोगों को बताना है यहाँ पर। उसके बाद से 50 नंबर सवाल है कि नज़्म गुफ्तगू का मुख्तसर खुलासा कीजिए। नज़्म यानी कि कविता, गुफ्तगू जो है यानी कि गुफ्तगू नाम का कविता, इसका मुख्तसर खुलासा करना है, ओवरव्यू कर देना है, मतलब कि इस नज़्म में क्या क्या बताया गया है, ठीक है, किस चीज़ पर ये नज़्म लिखा गया है, ये आप लोगों को मुख्तसर खुलासा कर देना है। उसके बाद से 51 नंबर क्वेश्चन है कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर शायर किस हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है। ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर शायर किस हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है, तो इसी हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है कि जब मौत आती है, मौत नज़दीक होती है, तो ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाती है, यानी कि ज़ुबान से आवाज़ निकलना बंद हो जाता है, बंद हो जाती है और इंसान जो है ना बोलने की सलाहियत खो देता है। यहाँ तक कि हाथ, हाथ जो है ना, हाथ के कवल भी कुमला जाते हैं, यानी कि हाथ से, हाथ की जो हरकत है वो भी ख़त्म हो जाती है, पूरा जिस्म जो है ना धीरे धीरे काम करना बंद कर देता है। तो आप लोग इसको अच्छे से सजा कर लिख सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर 52 है कि मौत के आमद से पहले जो मंज़र पेश किया गया है उसे अपने अल्फाज में बयान कीजिए। यानी कि मौत आने से पहले जो मंज़र पेश किया गया है मेरा सफ़र नज़्म में, तो मेरा सफ़र नज़्म यानी कि उस कविता को ध्यान में रखते हुए आप लोगों को बताना है कि मौत से, मौत आने से पहले किस तरह का वाक़या पेश आता है, ठीक है। यानी कि मौत आने से पहले का जो मंज़र पेश किया गया है उसे अपने लफ्ज़ में लिखना है। तो मौत आने से पहले क्या होता है, नॉर्मल जो मतलब इस नज़्म कविता में बताई गई है उसी तरह बता देना है कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली जो है ना उड़ जाती है, यानी कि ज़ुबान से बोलने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, आवाज़ निकलना बंद हो जाता है, यहाँ तक कि आँखों की रोशनी चली जाती है, शरीर काम करना धीरे धीरे बंद करने लगता है। तो जो भी है आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 53 है कि आंखों के दिए कब बुझ जाते हैं। तो ये तो बहुत ज़्यादा आसान है, मौत जब आती है तो आंखों के दिए बुझ जाते हैं, यानी कि आंखों की रोशनी चली जाती है। शायर ने तड़पते कतरे की क्या खूबी बयान की है। उसके बाद से अगला सवाल है कि मौत के बाद शायर किस तरह अमर हो जाएगा। मौत हो जाने के बाद शायर किस तरह अमर हो जाएगा। क्या नज़्म खेती एक पुरअसर नज़्म है? तो जी हाँ बिल्कुल, नज़्म खेती जो है ना पुर पुरअसर नज़्म है। अब कैसे है, क्यों है, ये आप लोगों को आंसर में थोड़ा बहुत लिखना होता है, थोड़ा लंबा करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 57 है कि वक्त इंसानों को क्या मौका देता है। तो वक्त इंसानों को बढ़ने, सीखने और संभलने का मौका देता है, ठीक है। वक्त हमें अपनी ज़िंदगी में सब कुछ करने का मौका देता है, सीखो, समझो और अपने लाइफ में सक्सेस को अचीव करो। लेकिन कुछ बंदे ऐसे होते हैं, कुछ शख्स ऐसे होते हैं जो कि वक्त रहते हुए संभल नहीं पाते हैं और ऐसे लोगों को वक्त बहुत ही अच्छे तरीके से समझा देता है वक्त आने पर, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, 57 तक तो हो गया। 58 नंबर क्वेश्चन है कि हम वक्त की खेती किस तरह है, नज़्म खेती के हवाले से जवाब दीजिए। तो हम वक्त की खेती किस तरह है, बिल्कुल हम लोग हम लोग वक्त की खेती है, जिस तरह किसान अपने फसल को बोता है, अच्छे तरीके से उसको पालता है, पोसता है, मतलब कि पानी वगैरह डालता है, देखभाल करता है और धीरे धीरे फसल जो है ना उगता है और फसल जब तैयार होता है तो किसान फसल को काट लेता है। बिल्कुल उसी तरह वक्त भी हम लोग को बोता है, यानी कि हम लोग पैदा होते हैं और वक्त हमें बढ़ने का मौका देता है, संभलने सुधरने का मौका देता है। हम लोग अपनी ज़िंदगी में जो चाहे करते हैं, कभी खुशी कभी गम ज़िंदगी में लगा ही रहता है और इस तरह हम लोग ज़िंदगी को गुजारते जाते हैं और आगे बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वक्त रहते जब हम संभल नहीं पाते हैं, कुछ समझ नहीं पाते हैं, तो वक्त ही हम लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझा भी देता है, ठीक है। और फिर जब हम लोग फसल की तरह तैयार हो जाते हैं, यानी कि जब हम लोग की हम लोगों का वक्त आ जाता है तो वक्त जो है ना खुश होता है हम लोगों को देखकर कि चलो अब इसका वक्त आ गया है, अब इसके जाने का वक्त आ गया है। और बिल्कुल उसी तरह जिस तरह किसान फसल को तैयार होने पर काट लेता है, बिल्कुल उसी तरह हम लोग के तैयार होने पर, हम लोग के तैयार होने पर वक्त भी हम लोगों को फसल की तरह काट लेता है और आखिर में हम लोगों को वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। आखिर में हम लोगों का इंतकाल यानी कि मौत हो ही जाती है। ठीक है, तो इस तरह आप लोग आसानी से लफ्ज़ों को देखिए, अगर आप लोगों को आंसर पता रहेगा तो आप आसानी से लफ्ज़ों को सजाकर ढेर सारी बातों को लिख सकते हैं। ठीक है, कोई कमी नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर 59 देखिए, शायर की किस बात पर मिस हंस कर नहीं बोलती है, उस मौके पर वह शायर से क्या कहती है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मिस नाम की जो लड़की रहती है, बर्क़ कलीसा नाम के चैप्टर जो नज़्म है उस नज़्म में बताया गया है कि मिस नाम की एक बहुत ही खूबसूरत लड़की है जिस पर शायर जो है फ़िदा हो गए रहते हैं। तो शायर की किस बात पर मिस हंस कर नहीं बोलती है और उस मौके पर वह शायर से क्या कहती है। तो देखिए, शायर जब जाकर अपने मोहब्बत का इजहार मिस नाम की लड़की के सामने करते हैं तो उस वक्त मिस जो है ना हंस कर नहीं बोलती है, जबकि त्योरी को चढ़ाकर कहती है शायर से कि मैं मुसलमानों से सख्त नफ़रत करती हूँ क्योंकि उनसे मुझे खून की बू आती है। ठीक है, तो ये बात जो है ना मिस कहती है शायर से। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, नज़्म बर्क़ कलीसा का खुलासा तहरीर कीजिए। यानी कि जो कविता है बर्क़ कलीसा, इसका खुलासा करना है। ठीक है, इस नज़्म में क्या क्या बताया गया है, ये हर एक चीज़ आप लोगों को लंबा चौड़ा लिख देना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 61 है कि अकबर इलाहाबादी ने अपने नज़्म का अनुवान बर्क़ कलीसा क्यों रखा। यानी कि अकबर इलाहाबादी जो कि बर्क़ कलीसा नाम के इस नज़्म यानी कि कविता के राइटर हैं, शायर हैं, तो अकबर इलाहाबादी इस नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा ही क्यों रखा, ये आप लोगों को बताना है। तो जैसा कि मैं आप लोगों को बताई हूँ, बर्क़ का मतलब होता है बिजली, कलीसा का मतलब होता है चर्च, यानी कि चर्च में एक ऐसी लड़की आई रहती है जिसका नाम रहता है मिस और जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहती है, तो उसी को बर्क़ कहे हैं यानी कि बिजली कहे हैं, और बर्क़ कलीसा यानी कि चर्च की बिजली। ठीक है, इस वजह से इस नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा रख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, मुतशायर खुद को खोटा सिक्का क्यों कह रहा है। मुतशायर जिसको कहते हैं बनावटी शायर, जो कि असली शायर नहीं होता है, तो वो अपने आप को खोटा सिक्का क्यों कह रहा है, ये आप लोगों को बताना है। 63 नंबर क्वेश्चन है कि ममूले ने शाहीन का चोला बदल दिया है, इससे शायर क्या कहना चाहता है। क्वेश्चन नंबर 64 है कि मुतशायर उर्दू का जनाजा आखिर किस तरह निकालेगा। मुतशायर तो ये असली शायर है ही नहीं, तो ये उर्दू का जनाजा आखिर किस तरह से निकालेगा, ये क्वेश्चन है। आसानी से इसका भी आंसर दिया जा सकता है। अदब के लिए खुद को बासे नंग मुतशायर क्यों कह रहा है। अगला सवाल, शेर नहीं कहने के बावजूद किन बातों के सबब मुतशायर की शोहरत और अहमियत कायम हुई, बयान कीजिए। शेर जो है मुतशायर शेर नहीं लिखता है न कहता है, जबकि दूसरे जो असली शायर है उनकी कलाम को चुराकर ये शेर पढ़ता है। तो शेर नहीं लिखने के बावजूद भी मुतशायर की इतनी शोहरत क्यों है? इसलिए है क्योंकि मुतशायर जो है ना वो मक्खन लगाता है, जाकर चापलूसी करता है। चापलूसी और मक्खन लगाने के, के बल पर ही मुतशायर की इतनी शोहरत है। ठीक है, हर अदबी महफिल, हर सजी हुई महफिल में इसको बुलाया जाता है। ठीक है, धनबाद, झरिया, पेरिस, लंदन वगैरह दूसरे मुल्कों में भी यह जाता है, सिर्फ किसके बल पर?
चापलूसी और मक्खन लगाने के बल पर, ठीक है, जबकि असली शायर है नहीं। उसके बाद से अगला सवाल, नज़्म हम नहीं जानते में शायर ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हकायत क्यों कहा है? ए बहर ए जद अमजद से मुखातिब होकर शायर ने किन ख्यालात का इजहार किया है? बुलबुले गज़ल ख्वाह क्यों हो गई? बुलबुले जो है ना वो गज़ल क्यों गाने लगी? तो शायर के चमन में जाने से और उनके जो दर्द है, दर्द को देखकर, ठीक है, उनके गम को समझकर बुलबुले गज़ल ख्वाह हो गई। तो मतलब यहाँ पर शायर जो है ना मिर्ज़ा गालिब, वो खुद कहते हैं कि मैं चमन में क्या गया, गोया दबिस्तान ही खुल गया, सुनकर मेरे नाले बुलबुले भी गज़ल ख्वाह हो गई, ठीक है ना। तो बुलबुले गज़ल ख्वाह हो गई क्यों हो गई, ये आप लोग को यहाँ पर बताना है। अगला सवाल है, शायर ने बताया है कि वह पत्थर नहीं है, उसने ये बात क्यों कही है? तो शायर पत्थर नहीं है, ये बात शायर ने कहा है तो क्यों कहा है ये आप लोगों को बताना है। तो खैर तो आप लोगों को पता ही होगा क्यों कहा है, क्योंकि शायर ये बताना चाहते हैं कि मैं भी इंसान हूँ, मैं भी पत्थर नहीं हूँ, क्योंकि हमारे अंदर रूह है, मैं एक इंसान हूँ और हमारे अंदर भी एहसास है, फीलिंग्स है। मैं पत्थर नहीं हूँ कि तुम्हारे दर पर, तुम्हारे दरवाजे पर हमेशा के लिए पड़ा रहूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। शायर ने अपने बारे में यह बात क्यों कही कि वह लौह है जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं है? तो शायर ने ये बात इसलिए कही थी क्योंकि ज़माना जो है ना शायर को मिटाना चाहता है, ठीक है। शायर बहुत ज़्यादा गरीब है और गुर्बत को समाज के लोग जो है ना क्या कहते हैं उसको नज़रअंदाज करना, उतने अच्छे तरीके से बिहेव नहीं करते हैं गरीब लोगों के साथ। इस वजह से शायर कहता है कि ज़माना हमको मिटाना क्यों चाहता है, ज़माना हमको क्यों परेशान कर रहा है, मैं तो इस लौहे जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ, यानी कि मैं दो बार लिखा हुआ हर्फ नहीं हूँ कि एक को मिटा दो एक को मार दो तो दूसरे से काम चल जाएगा, मैं तो इस, इस दुनिया में एक ही हूँ, ठीक है। तो ये हो गया आंसर। गालिब की ज़िंदगी की हालात बयान कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है बहुत बार। तो गालिब के बारे में आप लोग को बता देना है, आराम से आप लोग लिख सकते हैं। मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम क्या है? असदुल्लाह बेग खां। इनके पिताजी का नाम क्या है? वालिद का नाम है मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग। वालिदा यानी कि माँ का नाम है इज़्ज़तुन्निसा बेगम। चचा का नाम है नसरुल्लाह बेग। पाँच साल की उम्र, पाँच साल के थे मिर्ज़ा गालिब तो इनके चचा नसरुल्लाह बेग का इंतकाल हो गया। तो सॉरी नसरुल्लाह बेग, बेग बोल रही हूँ। पाँच साल के मिर्ज़ा गालिब थे तो इनके वालिद जो है ना अब्दुल्लाह बेग का इंतकाल हो गया। तो इस वजह से इनके जो चचा है नसरुल्लाह बेग गालिब को अपनी सरपरस्ती में ले लिए, यानी कि गालिब मिर्ज़ा गालिब की जो देखभाल है परवरिश वो इनके चचा नसरुल्लाह बेग ने ही किया था। लेकिन बहुत जल्द कुछ सालों के बाद मिर्ज़ा गालिब के जो चचा थे नसरुल्लाह बेग उनका भी इंतकाल हो गया। तो अब इनकी माँ जो थी इज़्ज़तुन्निसा बेगम वो परवरिश करने लगी और लगभग तेरह साल की उम्र में मिर्ज़ा गालिब की शादी भी हो गई थी उमराव बेगम से। तो लंबा चौड़ा आप लोग आंसर लिख सकते हैं अगर आप लोग को आंसर पता है तो। लफ्ज़ों लफ्ज़ों को सजा कर लिखना बहुत ही आसान काम होता है, बस आप लोग को आंसर पता रहना चाहिए और पता तभी रहेगा जब आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे। ऑलरेडी मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा भी चुकी हूँ, अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो एक बार फिर से बता दे रही हूँ, आप लोग प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो वहां पर आप लोगों को मिल जाएगा, आप लोग जाकर वहां से पढ़ सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। इसी ज़मीन में दरियाए समाये हैं क्या क्या, यहाँ ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या से मुराद क्या है, यानी कि ये जो लाइन है, मिसरा है, इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या क्या, यहाँ ज़मीन में दरिया समाये हैं से क्या मुराद है, मतलब क्यों कहा गया है दरिया समाये हैं क्या क्या, क्यों कहा गया है? इसलिए कहा गया है क्योंकि ये कहकर एक वाक्य है फरहाद का वाक्य, उसके तरफ इशारा किया गया है। फरहाद और शीरी की कहानी आप लोग जानते हैं, ठीक है। फरहाद जो कि दिन रात मतलब अपने मोहब्बत को पाने के लिए दिन रात मेहनत करता है और पहाड़ को मतलब खोदता है और दूध का दरिया निकाल देता है, ठीक है। लेकिन इतना बड़ा काम करने के बावजूद भी फरहाद जो है ना उस मतलब उसी मिट्टी में मिल जाता है, ठीक है। यानी कि उसकी भी दफन मतलब वो जब उसकी मौत होती है तो उसको भी आखिर मिट्टी में ही दफना दिया जाता है। और इस दुनिया में बहुत बड़े बड़े लोग हुए, आखिर उनको दफन होना ही पड़ा इसी मिट्टी में। तो इसी वजह से यहाँ पर कहा गया है कि इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या क्या, यानी कि इसी ज़मीन में बड़े से बड़े और छोटे से छोटे लोगों को आखिर में दफन होना ही पड़ता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यगाना ने उर्दू गज़ल की तारीख़ में कौन सा तजुर्बा किया है? एक मिनट, ठीक है। यगाना ने उर्दू गज़ल की तारीख़ में कौन सा तजुर्बा किया है, उस मौजू पर मुख्तसर नोट लिखिए। यगाना चंगेज़ी जो है उर्दू गज़ल की तारीख़ में, हिस्ट्री में कौन सा तजुर्बा किया है इन्होंने, इस मौजू पर आप लोगों को मुख्तसर सा एक शॉर्ट नोट लिख देना है। ठीक है, अब एक लास्ट क्वेश्चन, पचहत्तर नंबर सवाल यहाँ पर मैं लिख दी हूँ। किया ज़बा गैरत को बनकर कसाई और मिली है मुझको दौलत बेज़मीरी का मतलब बयान कीजिए। किया ज़बा गैरत को बनकर कसाई, यानी कि जो मुतशायर है वो कह रहा है कि हमारे अंदर गैरत है ही नहीं, शर्म है ही नहीं, हया है ही नहीं, ठीक है, मैंने अपने गैरत को कसाई बनकर ज़बह कर दिया है, ठीक है, मैं मुतशायर हूँ यानी कि बनावटी शायर हूँ और मुझे दौलत मिली है, मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी, इसका क्या मतलब है ये आप लोगों को बताना है। तो अब चलिए, ये सारा क्वेश्चन था, अब इसका मैं आप लोगों को रिटर्न आंसर डेस्कटॉप पर दिखाती हूँ। So without any delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पर class twelfth Urdu must VVI subjective question with answer, यानी कि यहाँ पर आप लोग को रिटर्न आंसर मिल रहा है, यानी कि लिखा हुआ आंसर, जिसे देखकर और पढ़कर आप लोग को आइडिया लगेगा, आप लोग सीखेंगे कि हाँ मुझे भी फाइनल एग्ज़ाम में बिल्कुल इसी तरीके से लफ्ज़ों को सजाकर आंसर लिखना है। ठीक है, चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स क्या था? मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा क्यों कहा है? इसका आंसर तो मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, बस वही बात यहाँ पर सजा कर लिख दिया गया है तो आंसर हो गया है। तो इसी तरीके से आप लोगों को जिस तरह आप लोग देखिए यहाँ पर पढ़िए, मौलाना आज़ाद के बारे में पहली बात तो यह है कि वह चाय में दूध नहीं डालते थे बल्कि सादी चाय पीते थे। आप लोग देख सकते हैं ये जो आंसर लिखा गया है टफ लफ्ज़ का यूज़ नहीं किया है गया है, एकदम आसान सा लफ्ज़ का यूज़ करते हुए बस सजा कर लिख दिया गया है। इसी तरीके से आप लोगों को भी लिखना है, सिंपल, जिस तरह आप लोग बातचीत करते हैं उसी तरीके वो उसी तरह का लफ्ज़ का यूज़ करना है, बस सजा कर आप लोगों को लिखना आना चाहिए जिस तरह यहाँ पर लिखा गया है। क्वेश्चन क्या है कि मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा क्यों कहा है, और इसका आंसर देखिए कितना बेहतरीन ढंग से लिखा गया है। पहले तो ये लिखा गया है कि मौलाना आज़ाद के बारे में पहली बात तो यह है कि वह चाय में दूध नहीं डालते थे बल्कि सादी चाय पीते थे। दूसरी बात यह है कि वह सादी चाय में चीनी बहुत कम डालते थे, यानी कि एकदम ना के बराबर वो चीनी डालते थे। हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के ज़रिए जब चाय का रिवाज़ हुआ तो उसमें दूध डालने की रिवायत चल पड़ी और चीनी के मकदार भी बढ़ा दी गई, यानी कि चीनी भी ज़्यादा डाले डाला जाने लगा। रफ्ता रफ्ता एक तीसरी तब्दीली यह हुई कि चाय में दूध डालने के बजाय दूध में चाय डाला जाने लगा। ये तो बात बिल्कुल सही है। नतीजा यह निकला कि चाय का असली मकसद फौत हो गया और इसलिए मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहा है। बिल्कुल सही, देख सकते हैं आप लोग कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर आंसर लिख दिया गया है। बताया जा रहा है कि जब अंग्रेज़ों के ज़रिए हिंदुस्तान में चाय की रिवायत आई, यानी कि चल पड़ी, यानी कि लोग चाय पीने लगे, तो उस वक्त जो है ना चीनी के मकदार भी बढ़ा दिए गए, यानी कि चीनी ज़्यादा डाला जाने लगा हिंदुस्तान की चाय में। उसके बाद से धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे ये हुआ कि चाय में दूध डाला जाने लगा और फिर उसके बाद से एक बहुत बड़ी तब्दीली आई, बहुत बड़ा परिवर्तन आया कि चाय में दूध डालने के बजाय दूध में चाय पत्ती डाला जाने लगा, ठीक है, और उसमें लौंग, अदरक, इलायची जो भी है डाला जाने लगा और उसको सयाल हलवा बना दिया गया। इसी वजह से मौलाना आज़ाद हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहे हैं। I hope आप लोगों को आंसर समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 47 देखिए। मौलाना आज़ाद ने अपनी पसंदीदा चाय को की जो खसूसियात बयान किए हैं उन्हें इख्तिसार के साथ लिखिए। यानी कि मौलाना आज़ाद का जो पसंदीदा चाय है उसकी खसूसियात आप लोगों को लिखना है, जो कि मौलाना आज़ाद खुद से बताए हैं अपने चाय की विशेषताएँ, वही बात। तो देखिए आंसर में लिखा गया है कि मौलाना आज़ाद ने चाय के लिए अपनी पसंदीदा खसूसियात जो बयान किए हैं वो इस तरह है कि वह चाय है पत्ती जिसकी पैदावार सिर्फ चीन में होती है। देखिए यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है उर्दू टाइपिंग में, थोड़ी बहुत टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है उर्दू में, तो उसको आप लोग इग्नोर कीजिएगा। यहाँ पर लिखा गया है जो खसूसियत बयान किए हैं मौलाना आज़ाद अपनी चाय की वो इस तरह है कि वह चाय पत्ती ही क्या जो चीन की ना हो, यानी कि मतलब मौलाना आज़ाद का कहना था कि जो असली चाय पत्ती है ना वो चीन की ही होती है, सिर्फ चीन में ही होती है, ठीक है। मौलाना आज़ाद के मुताबिक हिंदुस्तान या लंका में जो पैदावार चाय की होती है वह दरअसल नकली चाय की पत्ती है, यानी कि हिंदुस्तान और श्रीलंका में जो चाय पत्ती का पेड़ होता है, चाय की पत्ती पैदा होती है, मतलब जो पैदावार है वो नकली है। दूसरी बात यह है कि चाय सादा होनी चाहिए, यानी उसमें दूध नहीं डाला जाना चाहिए। तीसरी बात यह है कि चाय में शक्कर बराए नाम का डाला जाना चाहिए, यानी कि चीनी बहुत कम डाली जानी चाहिए, बल्कि अगर शक्कर डाला ही ना जाए तो ज़्यादा बेहतर है। तो ये सारी खसूसियत बताए हैं मौलाना आज़ाद अपने चाय की। ये खुद अपने चाय में चीनी बहुत कम डालते थे, ठीक है, दूध तो खैर डालते ही नहीं थे। चाय का मतलब होता है सिर्फ पानी रहे और उसमें चाय पत्ती रहे, बस इनका मौलाना आज़ाद का यही मानना था। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, आज़ाद ने जेल के अहाते में किसी पुरानी कब्र को देखने के बाद किन कैफियत का इजहार किया है? तो आंसर देखिए लिखा गया है, जेल के अहाते में किसी पुराने कब्र को देखकर मौलाना आज़ाद ने बहुत मुतासिर हुए थे। मौलाना आज़ाद बहुत मुतासिर हुए थे, यानी कि मोटिवेट हुए थे। चुनांचे एक ख़त में वो ख़ुद फरमाते हैं कि जिस जेल में मैं कैद हूँ उसके अहाते में एक पुरानी कब्र है, या तो या तो नहीं मालूम, यहाँ पर या टाइप हो गया है, यह रहेगा, यह तो नहीं मालूम कि यह किसकी कब्र है, लेकिन सैकड़ों बार इस कब्र को देखने के बाद फितरी तौर पर इस कब्र और कब्र वालों से एक निस्बत सी पैदा हो गई है, यानी कि एक लगाव सा हो गया है। अब तो इसे बार बार देखने को जी चाहता है, ठीक है ना। तो ये सारी कैफियत का इजहार करते हैं मौलाना आज़ाद उस कब्र को देखने के बाद। आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर 49 है कि तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद, तीसरे ख़त को पढ़ते हुए मौलाना आज़ाद की बेगम की कैसी तशबीह उभरती है। मौलाना आज़ाद की जो वाइफ़ है उनकी शख्सियत, मतलब किस तरह की शख्सियत है, ये तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद पता चलता है। तो वही चीज़ आप लोगों को लिखना है यहाँ पर आंसर में। देखिए लिखा गया है, तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद मौलाना आज़ाद की बेगम ज़ुलेखा की शख्सियत जो शख्सियत की जो तशबीह उभरती है, यानी कि बेगम ज़ुलेखा के बारे में जो पता चलता है, जो उनकी शख्सियत के बारे में पता चलता है, वो इस तरह है कि ज़ुलेखा बेगम एक वफ़ादार, समझदार और सुलझी हुई ख़ातून थी। वह बीवी की हैसियत से मौलाना आज़ाद को अपनी ज़ात से कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाना चाहती थी। सोचिए, बहुत ही समझदार और सुलझी हुई ख़ातून थी, बहुत ही अच्छी वाइफ आप कह सकते हैं। यहाँ तक कि बिस्तर अलालत पर रहती थी तो जेल में मौलाना आज़ाद को यही ख़त लिखती थी कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तशवीश की कोई बात नहीं है। यानी कि जो मौलाना आज़ाद की बेगम है ज़ुलेखा बेगम वाइफ, वो अगर बीमार भी रहती थी, बिस्तर पर पड़ी रहती थी, तो भी मौलाना आज़ाद को जेल में यही ख़त लिखा करती थी कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, घबराने की कोई बात नहीं है। तो कितनी अच्छी मतलब इनकी वाइफ थी आप कह सकते हैं, सपोर्ट करने वाली, कभी मतलब टेंशन नहीं देती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। पचास नंबर सवाल देखिए, नज़्म गुफ्तगू गुफ्तगू का मुख्तसर खुलासा कीजिए, यानी कि खुलासा लिखना है। जो कविता है ना गुफ्तगू, इसका शॉर्ट में खुलासा लिख देना है आप लोगों को, आखिर इस नज़्म में क्या क्या बताया गया है वही चीज़ें। तो देखिए मैं शॉर्ट में आंसर लिखी हूँ। नज़्म गुफ्तगू के खालिक अली सरदार जाफ़री है, यानी कि गुफ्तगू नज़्म इस कविता के राइटर जो हैं, लिखने वाले वो कौन हैं, अली सरदार जाफ़री हैं। यह नज़्म हिंद व पाक की दोस्ती के नाम लिखा गया है और दोनों मुल्कों के दरमियान पैदा होने वाले मसाइल से निजात की तरकीब भी बताई गई है।
शायर दोनों मुल्कों की तारीख़ से भी वाकिफ़ है, इसलिए उन्होंने दोनों मुल्कों के हुक्मरानों को मशवरा दिया है कि इन मसाइल का हल गुफ्तगू के ज़रिए ढूंढा जाना चाहिए। गुफ्तगू एक ऐसी चीज़ है जिसके, जिससे दुनिया के बड़े बड़े मसाइल आसानी से हल हो जाते हैं। शायर को भी हिंद व पाक के मसाइल का हल गुफ्तगू में ही नज़र आता है, इसलिए वह चाहता है कि दोनों ममालिक के दरमियान एक ऐसी मुलाकात हो जो इतनी तवील हो कि दोनों ममालिक की आपसी मसाइल और दुश्मनी आखिरकार ख़त्म कर दे या फिर ख़त्म हो जाए। तो देखिए ये भी कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर आंसर लिखा गया है, बिल्कुल हूबहू। आप लोग पढ़िए और यहाँ पर आइडिया लीजिए कि आप लोगों को भी हाँ इसी तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर आंसर लिखना है। आप चाहे तो जिस तरह मैं यहाँ पर लिखी हूँ उस तरह से आंसर लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप कोशिश कीजिए अपने हिसाब से अपनी भाषा में आप लोग आंसर लिखें, ठीक है ना। हो सकता है कि आप हमसे बेहतर आंसर लिख पाएँ। चलिए क्वेश्चन नंबर 51 देखिए, लिखा है कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर शायर किस हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है। तो ज़ुबान के पत्ते से मुराद नुत्क़ व सदा की तितली है। चुनांचे शायर कहता है कि जब मौत होने वाली होती है तो इंसान के ज़िंदगी से आवाज़ की तितली, सॉरी ज़िंदगी में बोल रही हूँ, इंसान के ज़ुबान से यानी कि उसके जीभ से आप कह सकते हैं, उसके मुंह से आवाज़ की तितली उड़ जाती है, यानी ज़ुबान से आवाज़ निकलना बंद हो जाता है। तो ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाने का मतलब यही है, ठीक है। मतलब कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाने का मतलब क्या हुआ कि ज़ुबान से आवाज़ जो है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है जब मौत आने वाली होती है। तो यही बात शायर जो है बताए हैं और इस हकीकत की तरफ इशारा किए हैं। क्वेश्चन नंबर 52 देखिए, मौत की आमद से पहले जो मंज़र पेश किया गया है उसे अपने अल्फाज में बयान कीजिए। तो मौत आने से पहले जो भी चीज़ें होती हैं, किस किस तरह से मंज़र पेश आते हैं, ये हर एक चीज़ जो है ना शायर खुद अपने नज़्म में लिखे हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोगों को बताना है। देखिए आंसर लिखा हुआ है कि अली सरदार जाफ़री ने अपने नज़्म मेरा सफ़र में इब्तिदा में ही मौत का एक मंज़र पेश किया है। चुनांचे शायर कहता है कि मौत आने से पहले आँखों की रोशनी ख़त्म हो जाएगी, हाथों की हरकत ख़त्म हो जाएगी, ज़ुबान की गोयाई छीन ली जाएगी और इंसानी तितली की तरह दुनिया से इंसानी तितली की तरह दुनिया से उजड़ जाएगा और मौत से हम किनार हो जाएगा। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हाँ, मौत आने से पहले जो मंजर पेश आते हैं उनमें से ये है कि आँखों की रोशनी ख़त्म हो जाएगी, हाथों की हरकत, हाथ काम करना बंद कर देगा, ज़ुबान से जो आवाज़ निकलते हैं वो बंद हो जाएंगे, यानी कि ज़ुबान की गोयाई छीन ली जाएगी, ठीक है ना। और उसके बाद से इंसान का जो रूह जो रूह है वो निकल जाएगा और मौत से हम किनार हो जाएगा, यानी कि मौत आ जाएगी, ठीक। क्वेश्चन नंबर 53 कि आँखों के दिए कब बुझ जाते हैं। तो मेरा सफ़र नज़्म में आँखों के दिए बुझ जाने का मतलब यह है कि जब मौत आती है तो आँख भी बेजान हो जाती है और उसकी रोशनी ख़त्म हो जाती है। बस इसका आंसर ज़्यादा नहीं है क्योंकि ये 2 नंबर का पूछा जाता है, ठीक है। आँखों के दिए कब बुझ जाते हैं? तो जब मौत आने वाली होती है तब आँखों के दिए बुझ जाते हैं, ठीक है, आँख भी बेजान हो जाती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 54 देखिए, शायर ने तड़पते कतरे की क्या खूबी बयान की है? तो शायर ने इस नज़्म में अपने आप को एक तड़पता हुआ कतरा करार दिया है। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लिखा गया है। और तड़पते हुए कतरे की कुछ खसूसियात भी बयान की हैं। शायर कहता है कि कतरा दरिया का कमतरीन हिस्सा है, फिर भी वो अपने वजूद को दरिया में ज़म करके सफ़र में मसरूफ़ रहता है। माजी की सुराही से निकलकर हाल की तामीर करता है और हाल के सफ़र से मुस्तकबिल का तसव्वुर पेश करता है। हो गया आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, पचपन नंबर सवाल है कि मौत के बाद शायर किस तरह अमर हो जाएगा? तो शायर अली सरदार जाफ़री कहते हैं कि मैं मौत के बाद अमर हो जाऊंगा, यानी जब मैं मर जाऊंगा तो लोग मुझे याद करेंगे। अगर मैंने दुनियावी ज़िंदगी में अच्छा काम किया है तो लोग मुझे अच्छाई से याद करेंगे, यानी मेरी अच्छाई ही मरने के पीछे ज़िंदा रखेगी। तो इस तरह शायर जो है वो मौत के बाद भी बोल रहे हैं कि मैं अमर हो जाऊँगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स कि क्या नज़्म खेती एक पुरअसर नज़्म है? तो देखिए, अमीक हनफी के ज़ेर निसाब नज़्म खेती फ़िक्री एतबार से एक पुरअसर नज़्म है। तो जी हाँ, नज़्म खेती क्या है? एक पुरअसर नज़्म है। इस नज़्म का मरकज़ी किरदार क्या है? मरकज़ी किरदार है वक्त। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में वक्त रहेगा, ठीक है। वक्त जो है, वक्त इस नज़्म का मरकज़ी किरदार, यहाँ पर यहाँ पर रहेगा वक्त, ठीक है। वक्त इस नज़्म का मरकज़ी किरदार है। शायर ने इस नज़्म में इस हकीकत को बयान करता है कि हम तमाम इंसान वक्त की खेती हैं। वक्त हमें बढ़ने के मवाक़े देता है और जब हम फसल की तरह तैयार हो जाते हैं तो मामूल के मुताबिक इंसानों को वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि नज़्म खेती मजमूई तौर पर एक पुरअसर नज़्म है। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखिए, वक्त इंसानों को क्या मौका देता है? तो वक्त के हाथों ही इंसान के मुकद्दर का फ़ैसला होता है, एक ऐसा फ़ैसला जिसका नतीजा हमेशा फ़ना की शक्ल में ही ज़ाहिर होता है। इस तरह हम देखते हैं कि वक्त हमें उभरने और तरक्की करने का मौका तो ज़रूर देता है, लेकिन उसके बावजूद अगर हम इस मौके से फ़ायदा ना उठाएं तो यह हमारी समझ का कसूर है। तो आप लोग देख सकते हैं वक्त इंसानों को क्या मौका देता है, यहाँ पर बता दिया गया है, बढ़ने, उभरने और तरक्की करने का मौका देता है वक्त हमें, ठीक है। फिर भी हम लोग ना सुधरे तो आखिर में ये हम लोग के समझ का कसूर है। और आखिर में तो वक्त तो हंसता ही है, खुश होता है कि चलो अब इसका वक्त हो गया है मरने का, तो आखिर में फसल की तरह वक्त हम लोग को काट लेता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट कि हम वक्त की खेती किस तरह हैं, नज़्म खेती के हवाले से जवाब दीजिए। तो नज़्म खेती के शायर अमीक हनफी हैं। अमीक किस तरह से लिखाएगा, उर्दू टाइपिंग में इस तरह मिस्टेक तो होती ही रहती है, लेकिन आप लोगों को समझ लेना है कि हाँ अमीक इस तरह से लिखाएगा। देखिए यहाँ पर अम्मी सिर्फ लिखा है, यहाँ पर अमीक जो है ना इस तरह से रहेगा, अमीक, ठीक है।
तो नज़्म खेती के शायर अमीक हनफी हैं। इस नज़्म का एक हिस्सा बढ़ने और बनने से जुड़ा है। एक मिनट रुक जाइए। नज़्म खेती का शायर अमीक हनफी हैं। इस नज़्म का एक हिस्सा बढ़ने और बनने से जुड़ा है तो दूसरा हिस्सा इंसानी ज़िंदगी के लाज़मी अंजाम से जुड़ा है। इस नज़्म के ज़रिए शायर लोगों को यह बताना चाहता है कि वक्त हमें अपनी ज़िंदगी में बढ़ने और सुधरने का मौका देता है और जब हम फसल की तरह तैयार हो जाते हैं तो वक्त खुश होता है और आखिर में इंसानों को वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। हो गया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कि शायर की किस बात पर मिस हंस कर नहीं बोलती है, उस मौके पर वह शायर से क्या कहती है? तो शायर ने जब कलीसा में जाकर अंग्रेज़ी मैम से अपनी मोहब्बत का इजहार किया और इज़्ज़त व दौलत व मज़हब को उसके हुस्न पर निसार करने की बात कही तो वहाँ मिस ने हंसने के बजाय त्योरी चढ़ाकर मुसलमानों से नफ़रत का इजहार किया। देखिए शॉर्ट में कितने अच्छे तरीके से आंसर लिख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, नज़्म बर्क़ कलीसा का खुलासा तहरीर कीजिए। अब बर्क़ कलीसा जो नज़्म है कविता, इसका खुलासा आप लोगों को करना है कि इसमें क्या क्या बताया गया है। तो देखिए मैं भी शॉर्ट में बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर लिख दी हूँ आंसर। नज़्म बर्क़ कलीसा अकबर इलाहाबादी का एक तंज़िया व मज़ाहिया नज़्म है। इस नज़्म में शायर फरमाता है कि एक दिन कलीसा में मैं गया तो एक हुस्न व जमाल की नमूना मिस से दो चार हो गया। यानी कि कलीसा चर्च में जब मैं गया तो एक हुस्न व जमाल की नमूना, यानी कि एक लड़की जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी जिसका नाम था मिस, उससे दो चार हो गया। ठीक है, फिर उस मिस के हुस्न व जमाल, चाल ढाल, नाज व अंदाज़, गुफ्तगू और बेपनाह हुस्न का तज़किरा करते हैं शायर उस नज़्म में। और यहाँ तक कि शायर ने अपने दिल की बेकरारी का भी इजहार किया है। फिर मिस से इजहार इश्क भी फरमाते हैं, यानी कि मिस से जाकर अपने इश्क का इजहार भी कर देते हैं। लेकिन उस वक्त मिस त्योरी चढ़ाकर मोहब्बत की कबूलियत के बजाय इस्लाम और उसके उसूल व नज़रियात पर सख्त तनकीदी करती है। शायर मिस के तमाम खुराफात को खामोशी से सुन लेता है। फिर इस्लामी तहज़ीब और मुसलमानों के खोखलेपन को इस्लाम का रोना रोते हुए मिस के सामने कहता है कि अब मुसलमान में पहली सी इस्लामी जोश व गैरत नहीं रही और यह कि आज का मुसलमान सिर्फ नाम का मुसलमान रह गया है और ख़ुद को भी इसी हैसियत से मिस के सामने पेश करता है, यहाँ तक कि अपने इस्लाम को किस्सा माजिद तक कह देता है। इस बात को सुनकर वह मिस मुस्कुराती है और फिर रज़ामंदी का इजहार करती है। तो पूरी कहानी, पूरा नज़्म का खुलासा तो मैं आप लोग को ऑलरेडी जब पढ़ा रही थी तभी कर दी हूँ, एकदम हर एक लाइन को पढ़कर मैं आप लोग को पूरा नज़्म का तशरीह की थी, बहुत ही अच्छे तरीके से उसका अर्थ बताई थी, तो आप लोग जानते ही हैं। बस अपने लफ्ज़ों में आप लोग चाहें तो खुद से लिख सकते हैं अपनी भाषा में। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है कि अकबर इलाहाबादी ने अपने नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा क्यों रखा? तो अकबर इलाहाबादी ने अपनी नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा इसलिए रखा कि बर्क़ कलीसा के मानी होता है कलीसा की बिजली, यानी कि चर्च की बिजली। इसलिए शायर अंग्रेज़ी मिस को बर्क़ से ताबीर करते हुए नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा रखा। देखिए यहाँ पर बर्क़ कलीसा भी गलत टाइप हो गया है, बर्क़ कलीसा इस तरह से लिखा जाएगा। ठीक है, सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन, बासठ नंबर सवाल है कि मुतशायर खुद को खोटा सिक्का क्यों कह रहा है? आंसर देखिए, मुतशायर खुद को खोटा सिक्का इसलिए कह रहा है कि वह असल शायर तो है नहीं, दूसरे शुअरा से कलाम खरीद कर या किसी कदीम शायर के दीवान से चंद गज़ल की नकल करके अदबी महफ़िलों में पढ़ लेता है और शायर की हैसियत से अपना तारुफ़ करा लेता है, लेकिन अगर उसे अशार लिखने के लिए कह दिया जाए तो उसे तो उसकी सारी कलई खुल जाएगी, इसलिए वो अपने आप को खोटा सिक्का कहता है। मतलब कि मुतशायर तो खुद असली शायर है नहीं, नकली शायर है, दूसरों के कलाम को चुरा कर पढ़ता है, ठीक है, और अपने आप को जो है ना शायर की हैसियत से तारुफ़ करा लेता है, लेकिन अगर उसे अशार यानी कि शेर लिखने के लिए कह दिया जाए तो इसकी सारी कलई खुल जाएगी, यानी कि उसका सारा राज खुल जाएगा कि हाँ वो असली शायर नहीं है, इसलिए शायर अपने आप को खोटा सिक्का कहता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल कि ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया है, इससे शायर क्या कहना चाहता है? तो ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया है, इससे शायर यह कहना चाहता है कि मुतशायर ने शायर का चोला बदल लिया है, मुतशायर ने शायर का चोला बदल लिया है। मतलब यह कि ममूले को मुतशायर से ताबीर किया गया है, यानी कि ममूले को मुतशायर से ताबीर किया गया है, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं मुतशायर को ममूला कहा गया है और असली शायर को शाहीन कहा गया है। तो वही यहाँ पर बात लिखा गया है कि मुतशायर को ममूले को मुतशायर से ताबीर किया गया है और शाहीन को असली शायर से ताबीर किया गया है, यानी कि किसी अदबी महफिल में मुतशायर ने किसी से कलाम खरीद कर अरबाब ज़ौक़ से वाहवाही लूट लिया और लोगों में गलतफहमी पैदा करके असल शायर बन गया, ठीक है। तो मुतशायर असली शायर होता नहीं है, जिस तरह ममूले शाहीन नहीं होते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया है, उसी तरह मुतशायर असली शायर नहीं होते हैं, लेकिन दूसरों के कलाम को चुरा कर महफिल में, अदबी महफिलों में पढ़ देते हैं, ऐसा लगता है कि वही असली शायर है, ठीक है, और लोगों के बीच गलतफहमी पैदा करके असली शायर दिखाते हैं अपने आप को। तो वही बात यहाँ पर लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 64 देखिए, मुतशायर उर्दू का जनाजा आखिर किस तरह निकालेगा? तो नज़्म मुतशायर में मुतशायर उर्दू का जनाजा इस तरह निकालेगा कि वह खुद तो शायर है ही नहीं, दूसरों का कलाम चुरा कर के या ख़रीद करके शायर बनता फिरता है, हमेशा गिरगिट की तरह रंग बदलता रहता है। ऐसे लोग तो अदब के लिए बासे नंग होते हैं और अपनी जहालत से ज़राफ़त के पर्दे में उर्दू का जनाजा निकालते हैं। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि मुतशायर उर्दू का जनाजा निकालेगा, ठीक है। 65 नंबर क्वेश्चन कि अदब के लिए खुद को बासे नंग मुतशायर क्यों कह रहा है? तो मुतशायर अदब के लिए खुद को बासे नंग इसलिए कह रहा है, बासे यहाँ पर गलत टाइप हुआ है, बास इस तरह रहेगा, बाश और नंग, ठीक है, बासे नंग क्यों कह रहा है मुतशायर खुद को? तो यहाँ पर आंसर लिखा गया है कि मुतशायर अदब के लिए खुद को बासे नंग इसलिए कह रहा है कि दूसरों का कलाम खरीद करके या चुरा करके शायर तो बन गया है, लेकिन कभी-कभी उसका ज़मीर ज़िंदा हो जाता है तो उसे अपनी कमाएगी का एहसास होने लगता है। उन्हीं लम्हात में मुतशायर अपने आप को अदब के लिए बासे नंग समझता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शेर नहीं कहने के बावजूद, देखिए शेर भी गलत टाइप हुआ है, शेर इस तरह से रहेगा, ठीक है, एन से रहेगा शेर। तो शेर नहीं कहने के बावजूद किन बातों के सबब मुतशायर की शोहरत और अहमियत कायम हो कायम हुई बयान कीजिए। यहाँ पर मुतशायर भी गलत टाइप हुआ है, सीन से रहेगा, ठीक है। तो जब मुतशायर शेर कहता ही नहीं है, लेकिन फिर भी किन बातों के कारण मुतशायर की शोहरत और अहमियत कायम हुई है, ये बयान करना है आप लोगों को। तो देखिए, शेर नहीं कहने के बावजूद मुतशायर की शोहरत और अहमियत इसलिए कायम हो गई कि वह शायरों को खुशामदीद, खुशामद और चापलूसी करता रहता है, ठीक है, शायरों की दावतें करता रहता है, शायरों और बड़े लोगों के सामने बिल्ली की तरह म्याऊं म्याऊं करता रहता है। उसकी शायरी के चिराग में तेल नहीं है, लेकिन फिर भी हर अदबी महफ़िलों में बुलाया जाता है, ठीक है, हर अदबी महफ़िलों में बुलाया जाता है। इन्हीं खसूसियत के वजह से मुतशायर हमेशा शेरी सफ़र में रहता है, यहाँ तक कि मुल्क से बाहर का भी सफ़र किया करता है। झरिया, धनबाद, दिल्ली, पूना होते हुए पेरिस और लंदन भी पहुँच जाता है। जी हजूरी और खुशामद में वह कभी नहीं थकता। गैरत को ख़त्म कर चुका है। शायर नहीं होने के बावजूद शायर बना फिरता है और अपने आप को अदब की दुनिया का सिकंदर समझता है। अगर उसका बस चले तो वाही की पूंजी उड़ा ले, यहाँ तक कि अकबर इलाहाबादी के दीवान पर कब्जा भी कर लेना चाहता है। मुख्तसर यह है कि मुतशायर नहीं होने के बावजूद चापलूसी, खुशामद और झूठ और मक्कारी जैसी खसूसियत के बुनियाद पर समाज में अपनी शोहरत और अहमियत कायम कर लेता है मुतशायर। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखिए, नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हिकायत क्यों कहा है? तो नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हिकायत इसलिए कहा है कि शायर इस नज़्म के पहले हिस्से में तन्हाई महसूस करता है और अपने गैर यकीनी मुस्तकबिल से मायूस नज़र आता है और फ़िक्र की दरिया में गर्क होकर सोच रहा है कि न जाने मेरा मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर कैसा होगा। घबरा कर आखिर में वह कह उठता है कि हम नहीं जानते कि मेरा मुस्तकबिल कैसा होगा, इसलिए कि ज़िंदगी एक हिकायत है जिसकी तरसील मुमकिन ही नहीं है। अगला सवाल है कि ए बहर ए जद अमजद से मुखातिब होकर शायर ने किन ख़यालात का इजहार किया है? आंसर में लिखा है कि नज़्म हम नहीं जानते में शायर जहाँ पहले हिस्से में मायूसी की कैफियत से दो चार था, नज़्म के दूसरे हिस्से में शायर की कैफियत बदल जाती है। इस हिस्से में शायर के अंदर उम्मीद की किरण नज़र आती है, उसे ज़िंदगी से कुछ उम्मीदें वाबस्ता होने लगती हैं और उसे कुछ होने का एहसास होता है। वह तन्हाई में जो बातें सोच रहा है अब वह उससे अलग सोचता है और उसके अंदर उम्मीद की लहर दौड़ जाती है। वही बात बताया गया है कि शायर को नहीं पता है कि हाँ मुस्तकबिल हमारा कैसा होगा, लेकिन फिर भी आखिर में वो जाकर जिन ख़यालात का इजहार करता है वो यही है कि वो उम्मीद मतलब अपने साथ उम्मीद को लेकर चल, चलता है, यानी कि उसको उम्मीद की किरण नज़र आने लगती है कि हाँ हमारा फ्यूचर यानी कि मुस्तकबिल जैसा भी होगा अच्छा होगा, ठीक है ना। तो ये उम्मीद साथ में लेकर चलता है। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है कि बुलबुल गज़ल ख्वाह क्यों हो गई। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। देखिए इसका आंसर, बुलबुले गज़ल ख्वाह हो गई कहने से गालिब का मकसद यह है कि जब मिर्ज़ा गालिब एक शायर की हैसियत से मुग़लिया दरबार में पहुँचे तो दरबार में उर्दू शायरी का इतना चर्चा हुआ और उसको इतनी मकबूलियत हासिल हुई कि दरबार और दिल्ली का हर शख्स शायरी की तरफ मुतवज्जा हो गया और शेर कहने पर आमादा नज़र आने लगा। यानी दिल्ली में शेर व शायरी का अच्छा खासा माहौल बन गया। इस वजह से गालिब कहते हैं कि मतलब मैं चमन में क्या गया गोया, सुनकर मेरे नाले बुलबुलें भी गज़ल ख्वाह हो गई, यानी कि बुलबुलें भी जो है ना वो भी गज़ल गाने लगी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल सत्तर नंबर सवाल है कि शायर ने बताया है कि वह पत्थर नहीं है, उसने यह बात क्यों कही है? तो शायर मिर्ज़ा गालिब ने बताया है कि वह पत्थर नहीं है। गालिब के इस कौल का पस मंज़र यह है कि शायर ने अपने एहसास की नज़ाकत का इजहार करते हुए यह बात कही है कि मैं पत्थर नहीं हूँ जो बेहिस हो जाऊँ, मेरे अंदर भी एहसास है, मेरे अंदर भी जान है, मेरे अंदर भी फीलिंग्स है, मेरे अंदर भी भावनाएं हैं और मैं पत्थर नहीं हूँ कि एक ही जगह तुम्हारे दर पर पड़ा रहूँगा, तो तुम्हारे दरवाजे पर पड़ा रहूँगा। मैं एक इंसान हूँ, हमारे अंदर भी एहसास है। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शायर ने अपने बारे में यह बात क्यों कही कि वह लौह है जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं है। तो गालिब ने अपने गज़ल के तीसरे शेर में यह बात कही है कि मैं लौह है जहाँ पर हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ। इसकी वजह यह है कि शायर अपनी गुर्बत और मुफलिसी से हद हद दर्जा परेशान है। यानी कि मिर्ज़ा गालिब जो है ना वो अपने गरीबी की वजह से बहुत काफ़ी परेशान है, हद दर्जा परेशान है और गुर्बत को मुआशरे में अच्छी नज़र से नहीं देखी जाती है। इसलिए शायर लोगों की बदसलूकी से परेशान होकर यह बात कहता है कि लोग मुझे क्यों परेशान करते हैं, मैं हर्फ़ मुकर्रर तो नहीं कि दुनिया में बार बार आता रहूं, यानी कि मैं दो थो इस दुनिया में दो बार थोड़ा ना पैदा हुआ हूँ। हर्फ़ मुकर्रर का मतलब समझते हैं ना, दो बार लिखा हुआ हर्फ, जैसे कि दो बार हर्फ लिखा जाता है ना, एक गलत हो गया तो उसको काट देते हैं, एक से काम चल जाता है। उसी तरह शायर कहते हैं कि मैं भी हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ, यानी कि मैं भी हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ, यानी कि दो बार पैदा नहीं हूँ इस दुनिया में, दो नहीं हूँ कि एक को काट दो एक को मार दो तो एक से काम चल जाएगा, मैं एक ही हूँ इस दुनिया में और लोग मुझे क्यों परेशान करते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए अगला सवाल है कि गालिब की ज़िंदगी की हालात बयान कीजिए। अब यहाँ पर गालिब की ज़िंदगी के बारे में लिखना है, गालिब के बारे में बताना है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आंसर में लिखा हुआ है कि मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब का रियल नेम यानी कि असल नाम असदुल्ला बेग खान था। गालिब की पैदाइश सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को आगरा में हुई थी। वालिद का नाम मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग और वालिदा यानी कि माँ का नाम इज़्ज़तुन्निसा बेगम था। मिर्ज़ा गालिब तकरीबन पाँच साल के थे तो उनके वालिद यानी कि पिताजी का इंतकाल हो गया। चुनांचे उनके चचा नसरुल्लाह बेग खान ने उनको अपनी परवरिश में ले लिया। चंद सालों के बाद चचा का भी इंतकाल हुआ गया हो गया, यानी कि चचा भी नहीं रहे। अब गालिब बराह रास्त अपनी माँ इज़्ज़तुन्निसा बेगम की सरपरस्ती में आ गए। तेरह साल की उम्र में मिर्ज़ा गालिब की शादी इलाही बख्श खां मारूफ की बेटी उमराव बेगम से हुई थी। देखिए उमराव बेगम भी गलत लिखा गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। उमराव बेगम से मिर्ज़ा गालिब की शादी हुई थी और शादी के चंद सालों के बाद गालिब ने दिल्ली में मुस्तकिल सकूनत इख्तियार कर ली और क़याम दिल्ली के दौरान गालिब को माली तंगियों का सामना करना पड़ा था। यानी कि जब ये दिल्ली में हमेशा रहने के लिए आ गए तो दिल्ली में इनको माली तंगियों का सामना करना पड़ा था। ठीक है, आर्थिक स्थिति इनकी ख़राब हो गई थी।
ख़ानदानी वजीफ़ा के लिए इन्होंने दिल्ली का भी सफ़र किया था, यानी कि ख़ानदानी पेंशन के सिलसिले में इन दिल्ली का भी ये सफ़र किए थे, लेकिन नाकाम रहे। जब मुगलिया दरबार से उनका बाज़ाब्ता ताल्लुक़ हो गया तो उनके हालात मुआफ़िक होने लगे, लेकिन कुछ सालों के बाद ही गदर का हंगामा हो गया, जिसकी वजह से सारा मामला ही उल्टा पड़ गया। आखिरकार रामपुर के दरबार से वाबस्ता हो गए और उसके बावजूद भी हालात में कुछ ख़ास तब्दीली नहीं आई। इसी परेशानी के आलम में उनका इंतकाल दिल्ली में ही हो गया था। ठीक है, ये हो गया शॉर्टकट में मिर्ज़ा गालिब के हालात और ज़िंदगी के बारे में यहाँ पर बता दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। इसी ज़मीन में दरियाए समाये हैं क्या क्या, यहाँ ज़मीन में दरियाए समाये हैं से क्या मुराद है? इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं क्या क्या, ये एक मिसरा है। तो यहाँ पर इस मिसरे में ज़मीन में दरिया समाये से क्या मुराद है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर में लिखा हुआ है कि इस ज़मीन में, इसी ज़मीन में दरियाए समाये हैं क्या क्या से ज़ाहिरी मुराद शायर की फ़रहाद के शायर की फ़रहाद के वाक़े की तरफ इशारा है, यानी कि शायर जो है ना फ़रहाद और शीरी की कहानी की तरफ इशारा किए हैं। यानी फ़रहाद जिसने पहाड़ को खोद कर दूध की नहर निकाली, आखिरकार वह भी इसी मिट्टी में मिल गया, यानी कि उसका भी इंतकाल हो गया और उसको भी इसी मिट्टी में दफन कर दिया गया। कैसे कैसे मशहूर लोग दुनिया में हुए और आखिरकार ज़मीन में समा गए। इसी वजह से शायर ज़मीन में दरियाओं के समाये होने की बात करते हैं। तो I hope आप लोगों को पता चल गया होगा किस तरह से लिखना है आंसर। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दी हूँ, आप लोग अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जिस तरह आप लोगों को अच्छा लगे। बस लफ्ज़ों को सजाकर अच्छे तरीके से इस तरह से लिखना है कि जो कॉपी चेक करने वाला है ना वो अट्रैक्टिव हो जाए, फुल मार्क्स आप लोग को दे दे। अगला सवाल देखिए, यगाना ने उर्दू गज़ल की तारीख में कौन सा तजुर्बा किया और इस मौजू पर एक मुख्तसर नोट लिखिए। तो यहाँ पर देखिए आंसर में लिखा हुआ है कि यगाना चंगेज़ी ने अपनी गज़लों में एक नया तजुर्बा किया है कि उनकी गज़लों को पढ़ते हुए नसर का गुमान नहीं होता है। नसर भी गलत टाइप हुआ है, नसर इस तरह रहेगा। यगाना का एक नया तजुर्बा यह भी है कि उस इस तरतीब को नसर होने से बचाने के लिए क्या क्या की तकरार है। यह क्या क्या एक तरफ फ़न की ज़रूरत को पूरा करता है तो दूसरी तरफ ख़याल को उसके आखिरी हद तक पहुंचाने की कोशिश भी करता है। जी हाँ, यगाना चंगेज़ी के की जो गज़ल आप लोगों के बुक में दी गई है उसमें लास्ट में क्या क्या है, ठीक है। तो इसी वजह से ये जो क्या क्या है ना, एक तरफ से फ़न की ज़रूरत को भी पूरा करता है और ख़्याल को जो है ना उसकी आखिरी हद तक पहुंचाने की भी कोशिश करता है। और दूसरी गज़ल में भी यगाना ने अपनी बातें उसी सलीक़े से पेश की हैं। इस गज़ल के तीसरे शेर में फ़रहाद की तरफ जो इशारा किया गया है वो वाकई में मतलब एक तरह से इस्तिआराती जो अंदाज़ है ना यगाना चंगेज़ी का, वो सबसे अलग हटकर है। तो वही यहाँ पर बात बताया गया है कि दूसरी गज़ल में यगाना ने अपनी बातें उसी सलीके से पेश किया है। इस गज़ल के तीसरे शेर में फ़रहाद की तरफ इशारा किया गया है, लेकिन मानवी सतह पर एक नई सूरत पैदा की गई है। ठीक है, ये हो गया आंसर। अब देखिए आखिरी सवाल क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है कि किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई और मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी का मतलब बयान कीजिए। किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई का मतलब यह है कि अगर गैरत रहेगी तो मुतशायर शायर नहीं बन पाएगा, यानी गैरत उसे शायर बनने नहीं देगा। इसीलिए मुतशायर ने गैरत को इस तरह ज़बह कर डाला कि फिर दोबारा उसका एहसास ही न मिली हो। और मुझे दौलत बेज़मीरी, मतलब यहाँ पर एक मिनट रुक जाएं, इसीलिए मुतशायर ने गैरत को इस तरह ज़बह कर डाला कि फिर दोबारा उसका एहसास ही ना हो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी का मतलब यह है कि अगर गैरत और ज़मीर इंसान के दिल में ना हो तो दुनिया में कुछ भी कर सकता है, इसलिए बेज़मीरी भी एक किस्म की दौलत है। इसी दौलत की बुनियाद पर ही लोग मुतशायर बन जाते हैं। तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर 11 से लेकर 20 यानी कि 11 से लेकर 20 चैप्टर तक के सभी V.V.I subjective question को कंप्लीट कर लिया। आई होप आप लोग को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में अगले यानी कि इक्कीस से लेकर तीस चैप्टर तक के सभी must V.V.I subjective question को कंप्लीट करेंगे। तो बस आप लोग इंतज़ार कीजिए, मतलब जितना भी एक एक करके वीडियो अपलोड हो रहा है, हर एक वीडियो आप लोगों के लिए अमृत के समान है। तो एक भी वीडियो आप लोगों को मिस नहीं करना है, हमेशा इस चैनल से जुड़े रहना है और टकटकी लगा कर रखना है कि कब वीडियो अपलोड हो कि हम देख लें। हर एक वीडियो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए अगले वीडियो का इंतजार कीजिएगा। आज के इस वीडियो को यहीं पर हम लोग एंड करते हैं। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।